Hello children, welcome back you all. आज हम कक्षा छः पाठ्यपुस्तक नई दीप मणिका से संबंध कारक षष्ठी विभक्ति के बारे में पढ़ेंगे। वैसे इसे संबंध को कारक नहीं माना जाता है, इसे सिर्फ विभक्ति मानी जाती है। थोड़ा सा इसको मैं ठीक कर दूं, पहले सेटिंग कर दूं, ठीक है। तो ये संबंध कारक षष्ठी विभक्ति ये एक दूसरे से जोड़ता है, यानी कि एक दूसरे से संबंध बताता है। जैसा कि <clears throat> आप इसके चिन्ह देखिए, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने में संबंध का के की। <clears throat> फिर से देखेंगे, प्रथमा ने द्वितीया को तृतीया से चतुर्थी के लिए पंचमी से अलग होने में षष्ठी का के की। <clears throat> तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि कारक छह होते हैं और संबंध को कारक नहीं माना जा सकता है, लेकिन इसको विभक्ति मानी जाती है। तो इसमें कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है? षष्ठी विभक्ति का। संबंध जोड़ने के अर्थ में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो आइए चलिए हम शुरू करते हैं लेसन। एतत् बालकस्य पुस्तकम अस्ति, यह बालक की पुस्तक है। उद्यानस्य पुष्पाणि सुंदराणि सन्ति, बाग के फूल, बाग के फूल सुंदर हैं। कोकिलायाः स्वरः मधुरः अस्ति, कोयल का स्वर मधुर हो, मधुर है, मीठा है, कोयल की आवाज़ मीठी है। काकस्य स्वरः कर्कशः भवति, कोयल की आवाज़, स्वर भी लिख सकते हैं, कोयल का स्वर या कोयल की आवाज़ कर्कश होती है या कठोर होती है, ठीक है। तो ये आपके ये जितने भी रेड वर्ड्स हैं हाईलाइटेड किए हुए हैं, रेड इंक से लिखे हुए हैं, इसमें षष्ठी विभक्ति है। पुल्लिंग हो नपुंसकलिंग हो एक जैसे रूप चलेंगे, बालकस्य, उद्यानस्य, काकस्य। हालांकि ये हमारा नपुंसकलिंग है उद्यान शब्द, बालक पुल्लिंग है और काक है भी पुल्लिंग है। लेकिन ये जो कोकिल आया है, कोकिल आया, अगर कोकिला शब्द से है तो कोकिलाया बनेगा और कोकिल शब्द से है तो कोकिलस्य बनेगा। तो यहाँ पे कोकिल आया है तो ये स्त्रीलिंग है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> वृक्षाणाम पत्राणि हरितानि सन्ति, पेड़ों के पत्ते हरे हैं। आप देखो एक दूसरे से संबंध आ गया, पेड़ों के पत्ते। अस्माकम गृहम सुंदरम अस्ति, हमारा घर सुंदर है, यानी कि हमारा संबंध किससे हो गया? घर से। इसलिए कौन सी विभक्ति हो गई? जहाँ पे का के की आए या फिर रा रे री आए वहां पे षष्ठी विभक्ति का प्रयोग। भ्रमराणाम गुंजनम मधुरम भवति, भौरों की आवाज़ मीठी होती है। गुंजनम मतलब आवाज़, गुंजनम आ जाए, रव आ जाए, स्वर आ जाए, इन सब का मतलब होता है आवाज़।
अहम मित्रस्य गृहं गच्छामि, मैं मित्र के घर जाता हूँ। अब यहाँ पे षष्ठी एक वचन दे रखी है, लेकिन इन तीनों में षष्ठी बहुवचन दे रखी है, ठीक है। अस्माकम, इसका मूल शब्द क्या हुआ? अस्मद, और इसका एक वचन क्या होगा? मम। वृक्ष का एक वचन क्या होगा? वृक्षस्य। भ्रमर, भ्रमरस्य। अगर इसमें आ जाए कि एक वचन को बहुवचन में चेंज करिए तो आपको ध्यान रखना है कि वृक्षस्य का क्या हो जाएगा? वृक्षाणाम, ठीक है। अस्माकम, मम का अस्माकम, भ्रमरस्य का भ्रमराणाम, और मित्रस्य जो है इसका ये एक वचन ये षष्ठी, और इसका बहुवचन क्या आ जाएगा? मित्राणाम, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> युष्माकं विद्यालय विशाल अस्ति, तुम्हारा विद्यालय बहुत बड़ा है। गंगायाः जलम शीतलम अस्ति, गंगा का पानी ठंडा है। अब यहाँ पे फिर गंगा जो आ गया वो स्त्रीलिंग आ गया। अद्यत्वे नदीनाम जलम प्रदूषण युक्तं भवति, आजकल नदियों का जल प्रदूषण से भरा हुआ होता है। नदी नाम, मूल शब्द क्या बना? नदी, और नदी नाम क्या हो गया? षष्ठी बहुवचन हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। खगानाम कूजनम मनोहरम भवति, पक्षियों का चहचहाट सुंदर होता है या पक्षियों की आवाज़ सुंदर होती है। हिमालय से शोभा मनोहरा अस्ति, हिमालय की शोभा सुंदर है। नेत्रों ज्योति उत्तमा अस्ति, दो नेत्रों की ज्योति उत्तम है, दो नेत्रों की ज्योति श्रेष्ठ है। यहाँ पे ये जो आ गया षष्ठी द्विवचन, क्योंकि दो आंखें होती हैं, अगर हम एक आंख से देखेंगे तो हमें दर्द होगा, हम सबकी दो आंखें होती है, इसलिए यहाँ पे षष्ठी द्विवचन आएगा नेत्र हो। ओके, हिमालय से में षष्ठी एक वचन हो गया, खगानाम में बहुवचन हो गया। कूजनम मनोहरम, ये एक विशेषण शब्द है। अगर यहाँ पे कूजनम मनोहरम आया तो इससे पहले कूजनम ही आएगा, जैसे यहाँ पे स्त्रीलिंग में आया मनोहरा तो इससे पहले क्या आया? शोभा, तो ये स्त्रीलिंग हो गया। स्त्रीलिंग के साथ स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग के साथ नपुंसकलिंग। आगे देखते हैं। सूर्य से प्रकाश चंडे भवती, सूरज का प्रकाश गर्म होता है। चंडे मीन्स उष्ण, गर्म, उष्ण जो है वो इसका पर्यायवाची है। चंद्र से प्रकाश शीतल भवती, चांद का प्रकाश ठंडा है। अब इसका विपरीतार्थक क्या हो गया? उष्ण का चंडे आ जाए तो शीतल है, उष्ण भी आ जाए तो शीतल लिख सकते हो। ओके, और इसका विपरीत क्या हो गया? सूर्य से का चंद्र से। तो ये षष्ठी एक वचन में था। आइए अब इसके वर्ड मीनिंग देख लेते हैं एक बारी। कोकिलाया कोयल का, काकस्य कोय का, कर्कश है कठोर, युष्माकम तुम सबका, अद्यत्वे आजकल, प्रदूषण युक्तम प्रदूषण से भरा हुआ, हरितानी हरे, अस्माकम हमारा, भ्रमराणाम भोरों का, गुंजनम भोरों की आवाज़, खगानाम पक्षियों का, मनोहरा सुंदर, अगर यहाँ पे मनोहरम या मनोहर भी आ जाए तो भी सुंदर, शोभा सुंदरता, चंड है गरम या उष्ण।
बच्चों, मैं यहाँ पे स्पेशल वर्ड मीनिंग इसलिए करा देती हूँ ताकि आप जब चैप्टर लर्न करो तो आप एक साथ ये वर्ड मीनिंग और ये चैप्टर का अनुवाद सुनो, ताकि आपको ये चैप्टर अच्छे से लर्न हो जाए और आप इसकी एक्सरसाइज भी कर सकें स्वयं। और मेरा एक मकसद ये भी है, मैं इसलिए ये वीडियो अपलोड कर रही हूँ ताकि जो बच्चे ऑनलाइन नहीं पढ़ पा रहे या कोई नेट इश्यू हो गया तो वो बाद में इसको आराम से लेसन को पढ़ सकें। <clears throat> तो मैं यही चाहूँगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, अच्छे अच्छे कमेंट्स लिखिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर करिए। एटलीस्ट आप एक, आपका एक शेयर तो बनता ही है, ठीक है ना? अगर आप शेयर करेंगे तो इससे और भी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकेंगे। Okay children, thank you, take care, bye bye.